हलो एव्रीवन मैं हूँ हर्षपांड़ा स्वागत है आप सभी का मेरे आज की वीडियो में आज की इस वीडियो में जहां हम लोग बात करेंगे कुछ इस पूरी यूणिवर्स के बारे में जहां लोग पांच टर्मिलोजी की बारे में बात करेंगे पहला है डाक मैटर दूसरा डार्क एनरजी तीसरा से फाइड वरेवल चौता इस पेस टेलिस्कोप हबल टेलिस्कोप जिसे भी कहते हैं पांच वाह है कल्कुलेशन आफ मास ओ कैसे मास पता चला उसके बारे में यहां पर बात करेंगे तो सबसे पहले डार्क मैटर और उससे पहले हम लोग जान रहे लेते हैं दो अलग तरीके की मैटर जो मतलब इसी के कटेगरी में आएंगे मैटर की कटेगरी में आएंगे एक होता है बैरियोनिक मैटर दूसरा होत neutron neutron से नहीं वनी होती है हलाकि इनके भी कुछ भी ऐसा कोई चीज हो जा नहीं गया है तो कहना बहुत ही मुस्किल है हलाकि मैं इनका कुछ example दूँगा कि क्या है non-baryonic matters और यह जो होते हैं बहुत ही low pressure matters होते हैं अब बात करते हैं जो hasn't it Alright जो होते हैं इसों सिक्सट होते हैं मतलब जतने भी चीजें हम जानते हैं पूरे universe में हो सिर्फ पॉंट शिक्स है यानि जितने प्रिफ्वियह जितनी जितने वी चंद्रमा जितने भी आकास हैं जितने भी मंदाक्रिया सबका वजन मिला करके भी जितना उनका सब एरिया मिला करके सिर्फ चार पॉइंट छे परसेंट होता है और यह जो है यह होते हैं 24 परसेंट अब जो बचते हैं अब यह जादा है इसका मतलब यह हुगा कि इस पूरे ब्रह्मांड को चलाने वाला जो फोर्स है जो बल है वह यही है डार्क एनर्जी है जो एक हतर परसेंट तक है अब जानते हैं डार्क मेटर यह जो डार्क मेटर होता है यह ना कोई लाइट करता है ना कुछ यह लाइट एब्सॉर्ब करता है डार्क है किसी रहे ना इमीट करता है इसको अभी तक देख भी नहीं गया ना डार्क मेटर हला कि इसका कॉंसरप्ट आइन्स्टीन ने दे दिया था इन दोनों का कॉंसरप्ट और मैं आप लोगों को बता दू कि यह प्रूव नहीं अभी तक कहीं मिला नहीं है पर माना यहीं जाता है कि असा पुछ है अभी अब डार्क मेंटर्स का मैं आप लोगों कुछ रिख़ामपल देता हूं अब यह जो डाक मेंटर सुआ होते हैं के कुल टीर इक्जामपल अमारे पास नहीं जो पहला एक्जामपल वह हिस्सा होता है मद auster कर्ण इतना थंडा सिससा होता है कि वह जल ही नहीं पाता है न жизни पाता हैं और इस तरीखे जो अब्येक्ट्स होते हैं जो इतने उब्जेक्ट पाती हैं उन्हें हमरे प्वर्फ का है मै मैसिव कंपेट हेलो अब्जेक्ट्स दूसरा एक्जामपल सूपर मैसिव ब्लैक होल जिसको मैंने आप लोगों को पहले ही बता रखा हुआ है अपने ब्लैक होल के वीडियो में सेकेंड पार्ट जो है मेरे ब्लैक होल का उसमें तीसरा है विंप्स यानि कि वीकली इंटरेक् मैसिव पार्टिकल्स यह होते हैं यह भी आस तक मिले नहीं है पर एक्चुली साइंटिस जो है वो उनका मानना है कि जब ब्रह्मान बिग बैंक हुआ था उसके बाद एक नया अब्जेक्ट बना था वो यही है विम्स है यह भी है और यह हमारे ब्रह्मान में अभी भी कही है तो अगर यह 70% तक है हमारे ब्रह्मान में तो इसका मतलब कि हमारे ब्रह्मान को चलाने वाला फोर्स यही है यह जो होता है ग्रेविटेस्टनल फोर्स अन्य गुरुत्वाकरशडबल का उल्टा होता है यह अपोज करता है किसी भी चीज का और बहुत ही ज्यादा अपोज करता है इसी लिए डार्क है और इसी वज़स इसका नाम डार्क एनर्जी है 1982 में एक सुपर नौवा एक्सप्लोजन देखा गया था जहां पर उसको देखने के बाद जब साइंटिस्टों ने ध्यान दिया तो पता चला कि जब मैंने आप लोगों को अपना सेकेंड थर्ड हुआ था उसके बाद हमें पता चला कि यह रेट है वह इस तरीके से जाना चाहिए था पर अब रेट कुछ ऐसे चला गया है उपर की तरफ बढ़ गया है यानि यह जो डार्क एनर्जी इसने एक्सलेरेट कर दिया है ब्रहांट के फैलने के प्रॉसेस को पहले ब्रहांट क आप उसके बारे में पहले हैं अपने थर्ड वीडियो में रखा है थोड़ा सा कि यह यूनिवर्सल यडर का काम करती पर अक्चुली में यह जो सफाइड वर्येबल्स होते हैं यह काम किस तरीके से करते हैं इनके चाहिए स्थार्स होते हैं आप यहाँ पे देख रहे अभी पीला रंगा जल के बड़ा सा हो गया और फिर सिकूर के छोटा सा हो गया ठंडा हो पड़ गया वैसे यह क्या करते हैं जब इनका क्या होता है कि जो साइंटिस्ट होते हैं का प्रयोग कैसे करते हैं आप लोगों को मैंने ठीक से बताया नहीं था तो क्या होता है कि यह कब तारा फैल रहा है जैसे यहां पर देखिए की यह बढ़ रहा है और कब यह वापस से छोटा सिकूर के छोटा हो जारे हैं ने को फारटी वही होता है कि यह कभी बढ़ जाते हैं और ज्यादा तेज चमकने लगते हैं फिर इंदम खतम से तो यहां आप वीडियों अब फैला बढ़ा हुआ और जबन लोग केलकुलेट कर लेती तो इसके साथ चल जाता है पर इसके साथ problem क्या थी इसके साथ problem यह थी की धरती पर एक तो यह जो तारह होती हैं एसी जगह पे जहां पर बहुत ज़्यादा ऐसे फैल यह तारह बीश में होता है अब यह क्या करता है कि इन तारह कि लुबनिसीटियां दिपती को सोख लेते जब इसोखते हैं तो धर्ति परसे देखना वैसे ही मुश्किल है यहां के वातावरण में बहुत ज्यादा इसे भाहर ला में और पर पर देखना मुश्किल हो रहा था तब एक साइंटिस में आप लोगों को पताए था Year एडविन हबल ने पहला टेलिस्कोप बनाया था इसलिए अब जो यह हबल स्पेस टेलिस्कोप यह उन्हीं के नाम पर रखा गया तो वहां से साइंटिस्स लोगों ने सचा कि ऐसा क्या करें कम से कम कुछ तो क्लियरिटी मिल आया है मैं तो आप यहां पर यह पिक्चर देखि अब हबल स्पेस टेलिस्कोप में बहुत सारी इंप्रूब्मेंट करके 1990 में उसे लॉंच किया गया था और अब वह स्पेस में चारों तरफ घूमता है इससे क्या होता है कि हमें जो स्पाइड वरेबल्स है वह ज्यादा क्लियर मिल जाते हैं यही प्रॉब्लम थी कि वह क् को बहुत आसानी से नाप पाते हैं सोल अकि पांच्वी बात करते हैं क необход कर आदि रियम गोना कि किटने वजन है और ऑसके गीन और तो यह स्पीट से ट्रवेल कर रही है वह 30 किलो मीटर प्रतिसएकंड की रफ़तार से ट्रवेल कर रही है और इस तरीके से सब कुछ उन्हें पता चल जाð depiction मास उन लोगों निकाल ही लिया है तो अब सब कुछ उन्हें पता है तो सिर्फ एक मास निकालना वह सूरज का है जो करते हैं कि हमाँ जो सूर welements किलोमेटर 25 किलोमेटर 26 की रफशतार से भृम घूम रहा है तो वह अपने सेंटर के चारो तरब घूम रहा है तो उसका सेंटर ज्यूर101 पता चल जाता है S तुम जाने किस पता चल जाता है । अब रही गलक्षी चीज का मास पता चल जाता को सूट कैसे करता तो मैं आप लोगों को यहां पर आप वीडियो देखिए किस तरीके से लेक्ट्रो मैगनेटिक रेडिकेशन को यहां से इस चीज को Eigель करता है ना कि विलेत खोल के अंदर से करता है यहां से सुट करता है वह बाहर और हर दिशा में कर सकता है ड़र जिस तरफ उपर की तरफ और नीचे की तरफ करेगा तो इस कि मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करिए शेयर करिए और चनल को सब्सक्राइब करिएगा धन्यवाद